नमस्कार, मैं हूं अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV20 NEWS। अपने अपने क्षेत्रों की खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। अब नजर करते हैं खबरों की तरफ।
इस खबर के प्रायोजक हैं Purvanchal machinery agencies, Verma tower, Narauli, Tanishq के शोरूम के नीचे, आजमगढ़, जिसके प्रोपराइटर हैं अशोक कुमार वर्मा और मोबाइल नंबर है चौरानवे पंद्रह बीस सतहत्तर अट्ठाईस।
खबर AMBEDKARNAGAR से है, जहां जराइम की दुनिया में अपने नाम का सिक्का चलाने वाला खान मुबारक के अपराधों की लंबी लिस्ट है। मुकदमे से इसका चोली दामन का साथ था। प्रदेश के टॉप टेन सूची में शामिल खान मुबारक को असलहों का शौक था और जब वह निकलता था तो उसके पास असलाधारियों की फौज तैनात रहती थी। वहीं खान मुबारक के तार अंडरवर्ल्ड से भी जुड़े हुए थे। वहीं खान मुबारक का बड़ा भाई जफर सुपारी मुंबई में रहता था और इसके अंडरवर्ल्ड के बहुत ही करीबी रिश्ते थे। जफर छोटा राजन गिरोह का शार्प शूटर था। आपको बता दें कि AMBEDKARNAGAR जिले के हंसवार थाना क्षेत्र के ग्राम हरसमार निवासी मोहम्मद रजी आलम का छोटा खान मुबारक पर अपराधों की लिस्ट लंबी है। AMBEDKARNAGAR जिले से प्रयागराज तक इस पर दर्जनों मुकदमे दर्ज हैं। शायद ही आईपीसी की कोई ऐसी धारा होगी जो इस पर ना लगी हो। AMBEDKARNAGAR, प्रयागराज, लखनऊ और नोएडा में 40 मुकदमे दर्ज हैं। वहीं गुंडा एक्ट से गैंगस्टर आर्म्स एक्ट, अपहरण, फिरौती जैसी संगीन मुकदमाओं की भरमार लगी हुई है। खान मुबारक के आतंक से सिर्फ AMBEDKARNAGAR ही नहीं बल्कि यूपी के कई अन्य जिलों में भी लोग दहशत में हैं। आपको बता दें, पैसों के लिए काम करना मुबारक खान का पेशा बन गया था। कहा जाता है कि खान मुबारक एक सुपारी किलर था जो पैसे लेकर हत्या करवाता था। अपहरण, फिरौती और जमीन की कब्जेदारी करना ही इसका मुख्य पेशा था। वहीं खान मुबारक का नेटवर्क काफ़ी मजबूत था। जेल में ही बैठकर वह अपनी हुकूमत चलाता था। इसके पास शूटरों की भरमार थी जो कि इसके एक इशारे पर किसी का भी जान ले लेती। बसपा नेता दुर्गाम मेहंदी की जिस अंदाज में हत्या इसने करवाई थी उससे पूरे इलाके में इसका सिक्का चलने लगा था। वहीं कहा जाता है कि भाजपा सरकार बनने के बाद प्रशासन ने खान मुबारक पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया। एक बार ऐसी भी खबर आई थी कि खान मुबारक को पुलिस प्रयागराज में एक लड़की के साथ होटल से पकड़ा था और इसके एनकाउंटर की भी तैयारी में थी, लेकिन बात बाहर आ गई और पुलिस को अपना प्लान बदलना पड़ा। यही नहीं, AMBEDKARNAGAR में जब वह था तो कई बार पुलिस उसके पीछे पड़ी, लेकिन वह हर बार पुलिस को चकमा देकर फरार हो जाता था। जब तक पुलिस उसके ठिकाने पर पहुंचती तब तक वह ठिकाना बदल लेता था।